Hello students, myself Maushmi Bhattacharya from Sheth Vidya Mandir English High School CBSE Vasai. आज मैं आपको कक्षा आठ वसंत का पाठ नौ Kabir ki sakhiyan का पुनर्अभ्यास करवाने जा रही हूँ। प्रस्तुत है पाठ का द्वितीय खंड। प्रथम खंड में आपने पहली, दूसरी और तीसरी साखी का पुनर्अभ्यास किया। प्रस्तुत है चौथी साखी। Kabir घास न निंदिए जो पाऊं तली होई, उड़ी पड़े जब आंखी में खरी दुहेली होई। कबीरदास जी का कहना है कि पैरों के तले रहने वाले घास की भी निंदा नहीं करनी चाहिए, क्योंकि वही घास उड़कर यदि आंखों में चली जाए तो वह कष्ट साध्य हो जाता है। अर्थात अपने से निम्न व्यक्ति या जो योग्यता में आपसे कम है उसकी कभी भी निंदा नहीं करनी चाहिए, क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति और प्रत्येक वस्तु का अपना महत्व होता है। इस संसार में जिस भी चीज की सृष्टि की गई है वह सभी महत्वपूर्ण है। अपनी अपनी जगह सभी काम में आती है। जिस प्रकार अगर कभी आपका कपड़ा फट जाता है तो उसे सिलने के लिए आपको एक सुई की आवश्यकता होती है। सुई जो बहुत ही छोटी चीज है, उस समय आप तलवार लेकर कपड़े को नहीं सिल सकते हैं। तो अगर आप कहते हैं कि तलवार अधिक महत्वपूर्ण है, सुई का कोई महत्व नहीं है, तो यह गलत है। उसी प्रकार घास अगर उड़कर हमारी आंखों में पड़ जाए तो वह हमें बहुत तकलीफ देती है। इसलिए कभी भी उसकी भी निंदा नहीं करनी चाहिए। इन संसार में प्रत्येक व्यक्ति और प्रत्येक वस्तु महत्वपूर्ण है, सभी का आदर सम्मान करना चाहिए। प्रस्तुत है पांचवी साखी। जग में बैरी कोई नहीं जो मन शीतल होय, या आपा को डारी दे दया करे सब कोय।
कबीर जी का कहना है कि व्यक्ति को अपना मन हमेशा शीतल, शांत रखना चाहिए, तब इस जग में कोई भी दुश्मन नहीं बनेगा। आप अपने अहम को, अहंकार को त्याग दे, तब सभी लोग आप पर दया करने लगते हैं, आपसे स्नेह करने लगते हैं। अगर आप लोगों में कमियां ढूंढेंगे, उनकी गलतियां निकालेंगे, तो इस संसार में आपके दुश्मन ही दुश्मन होंगे। इसके विपरीत अगर आप सबको अपना मित्र समझेंगे, सबके साथ प्रेम और स्नेह का व्यवहार करेंगे, तो दूसरे भी आपसे उसी प्रकार का व्यवहार करेंगे। इसके लिए आपको अपने अहंकार का त्याग करना पड़ेगा, सबके साथ मिलजुल कर रहना पड़ेगा। इस तरह प्रस्तुत साखियों के माध्यम से कबीरदास जी ने लोगों को इस संसार में व्यावहारिक एवं सफल बनने के लिए नीतिगत ज्ञान दिया है। उनकी साखियां अगर हम अपने जीवन में उतार लें, उसके अनुसार आचरण करें, तो हम एक आदर्श व्यक्ति बन सकते हैं। पाठ के अंतर्गत आए हुए कठिन शब्द एवं उनके अर्थ इस प्रकार है। म्यान अर्थात तलवार रखने का खोल, गारी अर्थात गाली या अपशब्द, कर अर्थात हाथ, दहु अर्थात दस, दिशी अर्थात दिशा, सुमिरन अर्थात ईश्वर के नाम का जाप, दुहेली अर्थात दुख कष्ट साध्य, बैरी अर्थात दुश्मन, आपा अर्थात अहंग अहंकार। पाठ के अंतर्गत आपको दोहों का सार लिखवाया गया है। इसके अतिरिक्त पठित पद्यांश, वैकल्पिक प्रश्न, अति लघु उत्तरीय प्रश्न, लघु उत्तरीय प्रश्न एवं व्याकरणिक प्रश्न करवाए गए हैं। सभी को ध्यानपूर्वक पढ़ें, समझें एवं कंठस्थ करें। साखियों को पुनः पढ़ें एवं उनको समझें और अपने जीवन में उतारें। पाठ का द्वितीय एवं अंतिम खंड यहीं पर समाप्त होता है। धन्यवाद।